नमस्कार, तो एक काफी बड़ी खवर हमारे सामने आई है IIT-BHU में आपको बताओगा दो महीने पहले कितना बड़ा परदरसन चला था जब एक लड़की के साथ गैंग रेप का एक मामला सामने आया था जिसके बाद तीन आरोपी बदाए गए थे जिन्नों ने इस घटना को अनजाम दिया था जिसके बाद आज एक बड़ी खवर आही है आसक ने पोस्ट करा IIT-BHU में करीब दो महीने पहले होई गैंग रेप के मामले में पुलिस ने सभी आरोपियों को गरफतार कर लिया है आरोपियों की गरफतारी गटना के साथ दिनों बाद हुई है पता देखे IIT कैंपस में आधिरात को बुलेट सहाए तीन लड़कों ने गन पोईट पर चानरा के कबड़े उतर रहे थे चातरा के कबड़े दर्वागर आरोपियों ने इस वीडियो को भी बनाया था गटना के बाद कैंपस में सुरक्सा की माम को लेकर IIT बियाच्यों में लंबा विरोध परधर्शन हुआ था रिपोर्ट के मताबिक पकड़े गए सभी आरोपिय वारानसी के ही रहने वाले हैं और पुलिस ने उस बुलेट बाइक को भी ब्रामत कर लिया है जिसका इस वारणाद में इस्तमाल किया गया था आरोपियों के नाम अब कुछ इन्हों ने आपर नाम दिये हैं अब जिसके बाद देखा जाये इस घटनागरम को 60 दिन से ऊपर हो चुके हैं और अब जाके इन व्यक्तियों को पकड़ा गया है अब आप ये इंडिया टीवी की रिपोर्ट देगे आयाईटी बियाचु की छातक साथ छिटकानी और दरिंद की करने वाले तीन आरोपियों को वारनसी पुलिस ने गरवतार किया है आरोपियों की प्रोपाइल मजबूत होने से इन पर हाट डालने से बचा जाता रहा जब ये माम लाया था उसके बाद हजारों की तादात में छात्रों ने परदरसल करा था जिसके बाद अब जाकरके उनकी सुनवाई गोई है अब इन आरोपियों को गरवतार कर लिया गया है इन्हें कड़ी से कड़ी सजा भी मिलेगी परसासन की इतने डिलाई बढ़ती गई इस पर आप क्या कहना चाहेगे अपनी रहेमार साथ कमेट के माद दिन जरूर जियर करें वीडियो को लाइक करके चैनल को भी सब्सक्राइब जरूर करें